नमस्ते दोस्तों, आपका अपने YouTube channel Examरूम में आपका हार्दिक स्वागत है। देखिए दोस्तों, आज का वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में b.ed फर्स्ट में जो आपका पेपर होता है ना, pedagogy of hindi, उसमें जो आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इस वीडियो में मोस्ट इंपोर्टेंट अति लघु उत्तरीय प्रश्नों को प्लस उनके आंसर देके इस वीडियो में आपके लिए लेकर के आए हैं, ताकि आने वाले एग्जाम में आपकी काफ़ी हेल्प हो सके और एक भी क्वेश्चन आपका पेपर में इस बार छूटने ना पाए। तो वीडियो को देखिए लास्ट तक जरूर देखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन देखिए इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। जो ये जो क्वेश्चन है वो देखिए एग्जाम में ना जाने कितनी बार रिपीट हो चुके हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन देखिए इस वीडियो का काफ़ी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और ये एग्जाम में देखिए पूछा भी जा चुका है कि भाषा से आप क्या समझते हैं, या फिर इसी क्वेश्चन को दूसरे एंगल से भी पूछा जा चुका है कि भाषा किसे कहते हैं। तो देखिए आपको पता होना चाहिए कि भाषा ध्वनि प्रतीकों की वह व्यवस्था है जिसके माध्यम से इसके प्रयोक्ता या श्रोता परस्पर विचारों का आदान प्रदान करते हैं। देखिए प्रयोक्ता या फिर श्रोता की जगह आप व्यक्ति भी लिख सकती है, यानी कि जिसके माध्यम से व्यक्ति परस्पर विचारों का आदान प्रदान करते हैं उसे भाषा कहा जाता है। तो ये देखिए यदि आप इतना करके आ जाते हैं तो बटे में से बटे इस क्वेश्चन में आपको जो है आपके मार्क्स आपको मिल जाएंगे। दूसरे क्वेश्चन में देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी देखिए एग्जाम में पूछा जा चुका है कि मातृभाषा किसे कहते हैं या फिर मातृभाषा का देखिए अर्थ बताइए। तो मातृभाषा का जो मूल मान कि मातृभाषा का अर्थ जो है आपका, वह जो बच्चों की देखिए माँ की भाषा होती है उसे देखिए मातृभाषा कहा जाता है। जिस भाषा को बालक अनुकरण द्वारा सीखता है उस माँ उसे देखिए क्या कहा जाता है, मातृभाषा कहा जाता है। या फिर इसका दूसरा एक जवाब आप दे सकते हैं कि मातृभाषा किसे कहा जाता है, तो इसका आप कह सकते हैं कि बालक अपने परिवार में जन्म से ही जिस भाषा को सीखता है वह उसकी मातृभाषा होती है, बस वो समाज के द्वारा स्वीकार कर ली जानी चाहिए। ये नहीं कि माता पिता किसी भी गलत लैंग्वेज में बात कर रहे हैं तो बच्चे ने वो गलत लैंग्वेज सीख ली तो वो उसकी मातृभाषा नहीं कही जाएगी। ठीक है, जो भी बच्चा अपने माता पिता के द्वारा जो भी भाषा सीखता है, यदि वो सही भाषा है, मानक भाषा है, तो वही भाषा को क्या कही जाएगी, मातृभाषा कहलाएगी। तो यदि ये क्वेश्चन देखिए आपका पूछा जाएगा तो इसी तरह से देखिए आपको इसका आंसर देना होगा दोस्तों। ठीक है, तो इसमें क्या होगा, आपको बटे में से बटे मार्क्स यहाँ पर आपको आराम से मिल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पूछा गया था क्वेश्चन में आपसे कि मातृभाषा एवं विदेशी भाषा में क्या अंतर है। तो क्या होता है, तो देखिए माता पिता से सीखी हुई भाषा को मातृभाषा कहते हैं, जबकि दूसरे देशों की भाषा को विदेशी भाषा कहा जाता है। तो यदि आप इतना करके आ जाएंगे ना, देखिए यदि एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है और तो आप इतना करके आ जाते हैं तो बटे में से बटे नंबर आपको मिल जाएंगे। उदाहरण के लिए देखिए हमको बता देते हैं, उदाहरण स्वरूप देखिए यदि कोई बालक भारत के उत्तर दक्षिण राज्य में रहता है तो उसकी मातृभाषा हिंदी होगी और उसकी जो विदेशी भाषा होगी वो आपका इंग्लिश होगी। ठीक है, इंग्लिश भी हो सकती है, चाइनीज़ भी हो सकती है, जापानीज़ भी हो सकती है, जर्मनी भी हो सकती है, फ्रेंच भी हो सकती है। क्योंकि ये जो भाषा है ना, वे हमारे देश की, देश से बाहर की भाषा है ना, तो उन्हें क्या कहा जाता है, विदेशी भाषा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी आपका। देखिए त्रिभाषा सूत्र से जो रिलेटेड जो है ना आपका लॉन्ग क्वेश्चन भी कभी-कभी देखिए आपसे पूछ लिया जाता है, कभी-कभी शॉर्ट भी पूछ लिया जाता है। हालांकि चांसेस यही तो होते हैं कि आपका अति लघु उत्तरीय प्रश्न में ये ज़्यादातर आपका पूछा जाता है दोस्तों। ठीक है, त्रिभाषा सूत्र क्या है, तो त्रिभाषा सूत्र जो है ना वो कोठारी आयोग ने दिया था। देखिए एक वो चलता है ना टेन प्लस टू प्लस थ्री, तो ये किसने दिया था, ये कोठारी आयोग ने दिया था। सबसे पहले आप दसवीं करेंगे, उसके बाद आप, आप बारहवीं करेंगे, उसके बाद तीन साल का ग्रेजुएशन होगा। तो N E P national education policy जब भी आई थी तो कोठारी आयोग ने दी थी, लेकिन अब क्या होगा, एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी यहाँ पर आ गई है। तो ये देखिए बहुत ही जल्दी, ये देखिए काफ़ी जगह से देखिए जो पाठ्यक्रम है टेन प्लस टू प्लस थ्री का वो हट चुका है और अब न्यू एजुकेशन पॉलिसी दो हज़ार बीस भी देखिए लागू हो चुकी है, जैसे कि आप जानते ही होंगे। तो एक क्या है त्रिभाषा सूत्र, तो सबसे पहला जो आपकी जो आएगी वो मातृभाषा आएगी, या फिर हम कह सकते हैं कि प्रदेशीय भाषा या फिर आपकी क्षेत्रीय भाषा आती है, सबसे पहली जो भाषा होती है, जैसा कि आपका कोठारी आयोग ने बताया था। उसके बाद आएगी भारतीय संघ की सहराज्यीय भाषा, जैसे कि आप सभी जानते हैं सहराज्यीय भाषा कौन सी आपकी हिंदी है। उसके बाद एक आधुनिक भारतीय भाषा अथवा यूरोपीय भाषा, कोई भी एक भाषा आ सकती है, जैसे कि आपका देखिए इंग्लिश आती है, तो देखिए सहराज्य भाषा क्या होती है आपका हिंदी आती है। यूरोपीय भाषा में आप इंग्लिश ले लीजिए और क्षेत्रीय भाषा में आप तमिल ले सकते हैं, तेलुगु ले सकते हैं। कि होता क्या है ना, छोटे छोटे क्षेत्र की भाषाएं होती है ना, जैसे मलयालम होगी आपकी, खड़ी बोली होगी आपकी, तो एक क्षेत्रीय भाषा के रूप में आपकी आ जाती है। ठीक है, तो यही आपका जो है त्रिभाषा सूत्र जो है कोठारी आयोग ने दिया था फ्रेंड्स। ठीक है, आप इतना भी करके आ जाएंगे ना तो बटे में से बटे नंबर आपको आराम से मिल जाएंगे। देखिए ये क्वेश्चन भी देखिए ना जाने कितनी बार रिपीट हो चुका है और बहुत ही छोटा सा देखिए इसका आंसर लिखना भी होता है। हिंदी भाषा की लिपि का नाम बताइए, तो क्या है, तो हिंदी भाषा का जो लिपि का नाम है वो देवनागरी है, यानी कि हिंदी भाषा की लिपि कैसी है, वो आपकी देवनागरी लिपि है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी आपका पूछा जा चुका है कि क्षेत्रीय भाषा से क्या अभिप्राय है, यानी कि क्षेत्रीय भाषा से आप क्या समझते हैं कि किसी निश्चित क्षेत्र में बोले जाने वाली भाषा को क्षेत्रीय भाषी कहा जाता है। जैसे कि आपका राजस्थान में, जैसे कि आपके राजस्थान में राजस्थानी बोली जाती है, बुंदेलखंड में आपके बुंदेली बोली जाती है, तो यह क्या हो जाती है आपकी, आपकी क्षेत्रीय भाषा ये आपकी हो जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। देखिए देखिए वीडियो को ना बिल्कुल भी आप ना स्किप मत कीजिएगा दोस्तों, एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में ना जाने कितनी बार ये रिपीट भी हो चुके हैं। यदि आपको यकीन नहीं आता है तो मैंने एक अपने यूट्यूब चैनल Examरूम पर देखिए एक प्लेलिस्ट बनाई हुई है जिसमें b.ed 1st year और b.ed 2nd year के दोनों के देखिए जितने भी previous year के क्वेश्चन पेपर हैं वो सभी उस लिस्ट प्लेलिस्ट में मैंने ऐड किए हुए हैं। उस प्लेलिस्ट को आप देखिए कि लास्ट ईयर या फिर लास्ट टू लास्ट ईयर में pedagogy of hindi के पेपर में किस तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब इसमें देखिए क्वेश्चन पूछा गया था कि मौन वाचन से क्या अभिप्राय है, यानी मौन वाचन से आप क्या समझते हैं। देखिए मौन वाचन का जो स्थूल रूप में अर्थ है वो बिना होठ हिलाए चुपचाप पढ़ना होता है, यानी कि आप एक किताब को पढ़ रहे हैं बिना किसी आवाज़ के, मन ही मन में पढ़ना क्या होता है आपका मौन वाचन कहलाता है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए हम पढ़ते हैं कि स्वस्वर वाचन के प्रकार बताइए, या फिर ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है दूसरे एंगल में कि सस्वर वाचन कितने प्रकार का होता है, इसका आपके बारे में बताना है। हालांकि देखिए सस्वर वाचन के जो गुण के आधार पर देखिए दो प्रकार होते हैं, तो किस तरह के, एक तो आपका होता है व्यक्तिगत वाचन और दूसरा होता है आपका सामूहिक वाचन दोस्तों। तो इसका आंसर क्या आंसर मैंने आप देखिए ये सभी क्वेश्चन आप नोट डाउन कर लीजिए। यदि आप इतना लिख के भी आ जाते हैं ना तो बटे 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 नंबर आपको यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, क्योंकि इसमें ना आपको एक या फिर दो ही लाइन में देखिए आंसर देना होता है आपके, या आपके वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आप इस वीडियो में देखिए कवर कर रहे हैं। इससे पहले मैंने आपके देखे शॉर्ट क्वेश्चन यानी कि अति लघु उत्तरीय और लघु उत्तरीय यानी कि लॉन्ग क्वेश्चन का वीडियो भी मैंने अपलोड कर दिया है, आपका शॉर्ट क्वेश्चन का भी वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूँ, और ये वाला जो वीडियो है वेरी शॉर्ट क्वेश्चन का वीडियो देखिए मैं आपका अपलोड कर रहा हूँ। pedagogy of hindi b.ed 1st year में तीन तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, उन तीनों के देखे बारे में मैंने आपको बता दिया। प्रीवियस वीडियो को, प्रीवियस दोनों वीडियो को आप बहुत ही अच्छे से दोस्तों को देख लीजिएगा और इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए नौवां क्वेश्चन देखिए हम कवर करने वाले हैं कि मौन वाचन के भेद लिखिए। तो मौन वाचन के यहाँ पर देखिए दो ही भेद होते हैं, एक आपका गंभीर मौन वाचन, एक आपका त्वरित मौन वाचन। देखिए केवल भेद ही यहाँ पर पूछे गए थे, दोनों भेद आप लिख दीजिए और नंबर आपको आराम से मिल जाएंगे। देखिए ये देखिए अभी तक भी देखिए ना वीडियो को आपने लाइक नहीं किया है, नौ क्वेश्चन मैंने आपके कवर कर लिया, नौ के नौ क्वेश्चन देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लाइक तो कर दो फ्रेंड्स। चलिए दसवां क्वेश्चन यहाँ पर देखिए पढ़ते हैं कि मौन वाचन के प्रमुख उद्देश्य लिखिए। तो प्रमुख उद्देश्य से मतलब ये नहीं कि हालांकि उद्देश्य से अगर आप बुक से तैयारी करेंगे तो बारह से तेरह उद्देश्य उद्देश्य से आपके इसको लिखने होंगे, लेकिन ध्यान दीजिएगा ये आपके अति यानी कि वेरी शॉर्ट क्वेश्चन इसमें पूछे गए हैं, तो इसमें आपको दो से तीन लाइन का ही देखिए यहाँ पर आपको आंसर देना होगा। तो मौन वाचनों का जो प्रमुख उद्देश्य है वो शांतिपूर्ण व्यवहार में चुपचाप पढ़ते हुए अधिक से अधिक अर्थ ग्रहण करना होता है। तो आप इतना ही लिख के रह जाइएगा, यहाँ पर आपको आराम से मार्क्स मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए कि अनुलेख से क्या तात्पर्य, अनुलेख किसे कहा जाता है? तो उत्तर है देखिए इसका, अनुलेख का तात्पर्य है जो लिखा है वैसा ही लिखना है, यानी कि नकल करना। किसी ने अगर यहाँ पर कर लिख दिया तो आपको देख कर कर ही लिखना है, यानी कि नकल करना है, ठीक है। आप बुक से अपने उसमें आंसर लिखते हैं ना, तो उसी को क्या कहा जाता है आपका, जैसा देख रहे हो वैसा ही लिखना, तो अनुलेख उसे कहा जाता है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पढ़ते हैं। नेक्स्ट, अब देख अनुलेख का किसे कहा जाता है यह मैंने आपको बता दिया। अब प्रतिलेख से क्या तात्पर्य है वो भी देखिए आप देख ले देख लेते हैं। देख किसी छपी हुई पुस्तक के गद्यांश या फिर पद्यांश को देखकर हूबहू नकल करने का जो प्रयास होता है उसे प्रतिलेख कहा जाता है। देखिए जो लिखा है वैसा ही लिखना उसे क्या जाता है, अनुलेख कहा जाता है। लेकिन अगर किसी गद्यांश या पद्यांश को हूबहू बिल्कुल अगर आप डिक्टो ऐसा ही उतार देंगे तो उसे आपका प्रतिलेख कहा जाता है फ्रेंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए आपसे पूछा गया है कि चलिए थोड़ा सा अनुम कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए इसमें पूछा गया था कि लिखने की शिक्षा पढ़ना सीखने से पूर्व दी जानी चाहिए, यानी कि एक व्यक्ति का देखिए कथन है, ठीक है, कि लिखने की जो शिक्षा है ना वो पढ़ने की शिक्षा से पहले दी जानी चाहिए। यह कथन किसका है, या फिर इसी क्वेश्चन को दोबारा एंगल से पूछा जा सकता है कि लिखना पढ़ने से पहले सिखाना चाहिए, यह कथन जो किसने कहा था, तो यह यह जो कथन है वो लेडी मॉन्टेसरी द्वारा देखिए आपका कहा गया था। तो इस कथन को देखिए आप अच्छे से याद कर लीजिए कि लिखने की जो शिक्षा है वो पढ़ने से पहले आनी चाहिए, यह कथन किसने कहा था, तो इसके बारे में देखिए आपको पता होना चाहिए। ये क्वेश्चन भी देखिए एग्जाम में आपका पूछा जा चुका है फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिक्षण कौशल को परिभाषित कीजिए। शिक्षण कौशल क्या होता है इसके बारे में आपको बताना है, तो जान लेते हैं कि शिक्षण में शिक्षक का प्रमुख कार्य पाठ्य वस्तु का प्रस्तुतिकरण है, यानी कि ये कोई शिक्षक कोई शिक्षण कर रहा है तो उसका जो प्रमुख कार्य है वो पाठ्यक्रम में उसका प्रस्तुतिकरण। यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो है किस तरह से वो अपना पढ़ाने का स्टार्ट जो आपका कर रहा है। वह कक्षा की उपस्थितियों के अनुसार अपना उत्तर क्रिया को, यानी जो अपने उत्तर देने की जो क्रिया है उसको संपादित करता है तथा छात्रों को प्रोत्साहित करता है। तो उसका उद्देश्य आपको शिक्षण कौशल का ही देखिए यही आपका परिभाषा होती है, यानी किस टेक्निक के द्वारा शिक्षक जो है अपने क्लास में शिक्षण प्रस्तुत करता है वो क्या कहा जाता है, शिक्षण कौशल कहा जाता है फ्रेंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए इसमें पूछा गया कि हिंदी भाषा का जो रूप जो है वो क्या है, तो आपका ध्वनि विज्ञान या फिर रूप विज्ञान जो है हिंदी भाषा का रूप आपका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए आपसे ये क्वेश्चन भी देखिए आपसे न जाने कितनी बार पूछा जा चुका है कि हिंदी भाषा में कितने स्वर एवं व्यंजन होते हैं। और बहुत ही कॉमन सा देखिए ये तो आपका क्वेश्चन है कि आप सभी जानते होंगे तो हिंदी भाषा में बारह स्वर और आपके सैंतालीस व्यंजन होते हैं दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि काव्य रचना को क्या कहते हैं, तो काव्य रचना को काव्य विन्यास कहा जाता है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं कि ध्वनि विज्ञान की परिभाषा लिखिए। तो ध्वनि विज्ञान कहते हैं तो भोलानाथ, देखिए अलग अलग व्यक्तियों ने देखिए ध्वनि विज्ञान की परिभाषा की है, लेकिन हम इस वीडियो में देखिए भोलानाथ तिवारी ने जो परिभाषा दी थी ना ध्वनि विज्ञान की, उसके बारे में आपको बताए थे कि भाषा ध्वनि का सर्वांगीण अध्ययन ही ध्वनि विज्ञान कहा कहलाता है। तो ये भोलानाथ तिवारी की एक छोटी सी परिभाषा, इसे आप याद कर लीजिएगा कि भाषा ध्वनि का सर्वांगीण अध्ययन ही ध्वनि विज्ञान कहलाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि ध्वनि विज्ञान का संबंध किससे है? तो ध्वनि विज्ञान का जो संबंध है ना वो स्वर्ण कौशल से आपका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शब्द रूप तो किसे कहते हैं या फिर शब्द की परिभाषा दीजिए, यानी कि शब्द किसे कहा था। देखिए इसमें उत्तर लिखा हुआ है कि एक या अधिक वर्णों से बनी स्वतंत्र सार्थक ध्वनि को शब्द कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी देखिए आपका एग्जाम में पूछा जा चुका है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पढ़ते हैं कि व्याकरण की दृष्टि से वाक्य के प्रयोग का वर्गीकरण कीजिए। किसके किसके बारे कुछ दृष्टि से करना है आपको? व्याकरण की दृष्टि से। तो साधारण वाक्य, ठीक है, राम जाता है, यह आपका क्या हो गया? साधारण वाक्य हो गया। एक होता है मिश्रित वाक्य, जब दो वाक्यों को मिलकर एक वाक्य बनाया जाता है तो उसे क्या कहते हैं आपके, सॉरी उसे कहते हैं आपका संयुक्त वाक्य। यानी कि मैं तुम्हारे घर गया, एक तो ये हो गया, पर पर तुम वहाँ नहीं थे, ये आपका दूसरा वाक्य होगा। तो दोनों को मिलाकर देखिए एक वाक्य यानी कि संयुक्त वाक्य। अब होता है मिश्रित वाक्य, जब दो या दो से अधिक वाक्यों को मिलाकर एक वाक्य बनाया जाता है तो उसे कहा जाता है मिश्रित वाक्य। वह लड़का, एक वाक्य तो आपका यह हो गया जिसने जिसे मैंने देखा था, दूसरा वाक्य यह हो गया वह मर गया, तीसरा वाक्य आपका ये हो गया। यानी कि दो यानी कि दो से अधिक वाक्य मिलकर जो एक वाक्य बनाते हैं उसे मिश्रित वाक्य कहा जाता है। दो वाक्यों को मिलकर मिल मिलकर एक वाक्य जो बनता है उसे संयुक्त वाक्य कहा जाता है, और साधारण वाक्य कहा जाता है उसमें केवल एक ही वाक्य आपका होता है दोस्तों। तो बहुत ही अच्छे से देखिए मैंने आपको बता दिया है, तो वाक्य का वर्गीकरण बहुत ही अच्छे से आप देखिए कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए कि मात्रा के आधार पर स्वर के प्रकारों का नाम लिखिए। देखिए मात्रा के आधार पर आपको लिखना है, ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स। हो सकता है आपको स्वर के आधार पर भी यहाँ पर आपको पूछ ले, या मात्रा के आधार पर स्वरों का पूछ रहे हैं, हो सकता है आपका व्यंजन का भी पूछ लिया जाए। तो यहाँ पर हम स्वर की अगर बात करें तो हास्य स्वर, दीर्घ स्वर और प्लुप्त स्वर। तो स्वर के आधार पर मात्राओं के तीन प्रकार आपके होते हैं, तीनों के तीनों देखिए स्क्रीन पर आपने देख लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं कि अशुद्ध उच्चारण के दो कारण लिखिए। यानी कि यदि कोई व्यक्ति अशुद्ध उच्चारण करता है, बोलने में तुतलाता है या किसी तरह का कोई अशुद्ध उच्चारण करता है, तो उसके दो कारण यहाँ पे आपको बताने हैं। सबसे पहले कारण तो कारण क्या होता है कि शिक्षक के द्वारा अशुद्ध उच्चारण करना। दूसरा होता है आपका बोली का प्रभाव। बहुत सी क्या बोली, बहुत सी क्या होती है, किसी स्थान की बोली कुछ इस तरह की होती है कि वो चाहकर भी आपका शुद्ध उच्चारण नहीं कर पाते हैं। बहुत सी बार क्या होता है कि शिक्षक कि किसी शुद्ध उच्चारण को अच्छे से बोल नहीं पाता बहुत सा शिक्षक, तो क्या होता है स्टूडेंट भी आपका उसी लय में ही बात करने लगता है। तो ये दो कारण यहाँ पर पूछे गए थे। हालांकि कारण तो देखिए बहुत सारे आपके होते हैं, ठीक है, लेकिन ये दो कारण मैंने आपको बता दिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि शुद्ध उच्चारण की कौन कौन सी विधियाँ हैं। तो विधियाँ कौन सी हैं शुद्ध उच्चारण की, वो हम आपको बता दें। सबसे पहले आती है कि परंपरागत विधि, उसके बाद आती है वैज्ञानिक विधि, और उसके बाद आती है भाषा प्रयोगशाला विधि। देखिए भाषा प्रयोगशाला विधि से ना आपका जो है शॉर्ट क्वेश्चन भी देखिए पूछ लिया जाता है। हालांकि ये आपका हम इस वीडियो में देखिए इसमें आपके कवर करा रहे हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लेकिन ये आपका ना शॉर्ट क्वेश्चन में भी आपका पूछ लिया जाता है। लॉन्ग क्वेश्चन में तो बहुत ही कम चांसेस होते हैं, लेकिन शॉर्ट में पूछ लिया जाता है और वेरी शॉर्ट में तो ज़्यादातर चांसेस होते हैं। देखिए भाषा प्रयोगशाला के बारे में कोई क्वेश्चन आपसे जरूर पूछ लिया जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है पच्चीसवां क्वेश्चन यहाँ पर देखिए आपका इस सामने है कि वर्तनी संबंधित त्रुटियों के दो कारण लिखिए। तो दो कारण कौन कौन से हैं, तो उत्तर दिया हुआ है कि वर्तनी शुद्धि की त्रुटि के दो कारण इस प्रकार है। क्या, एक तो व्याकरण का अनभिज्ञता, दूसरा आपका उर्दू अंग्रेजी अन्य भाषा का प्रभाव। तो ये आपका क्या होता है, आपका वर्तनी की तो क्या होता है, बहुत सा शब्द क्या होता है हिंदी में कुछ अलग तरीके से लिखा जा रहा है, लेकिन जब आप उर्दू में लिखोगे तो उसका कुछ अलग तरीके से आप लिखोगे। तो क्या होता है उस कंडीशन में क्या होता है कि वर्तनी की ना त्रुटियों से होने के ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर देखिए कारण चांसेस यहाँ पर ज़्यादा होते हैं, जिसके कारण क्या होता है स्टूडेंट जो है शुद्ध वाक्य नहीं लिख पाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आपका कि अनुलेख से क्या अभिप्राय है। देखिए मैंने आपको बताया भी था कि जैसा लिखा है वैसा ही अनुकरण करके लिखना अनुलेख कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, तो अनुलेख के बारे में देखिए आपको पता चल गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं कि आपका क्वेश्चन पूछा गया है कि गद्य शिक्षण का मुख्य उद्देश्य क्या होता है। तो मुख्य उद्देश्य यहाँ पर पूछा गया है। उद्देश्य तो बहुत ही ज़्यादा है वैसे इसके, लेकिन दो जो अच्छे उद्देश्य हैं वो हम आपके लिए लेकर के आए हैं कि छात्रों के शब्द भंडार में, सूक्त भंडार में, लोकोक्तियाँ तथा मुहावरों के भंडार में वृद्धि करना। ये क्या होता है, गद्य शिक्षण का पहला उद्देश्य होता है। उसके बाद बात करते हैं कि छात्रों के रचनात्मक एवं सृजनात्मक शक्तियों का विकास करना, ये भी क्या होता है, गद्य शिक्षण का उद्देश्य होता है। जब आप इसे बुक से तैयार करेंगे ना तो 12 से 15 उद्देश्य यहाँ पर देखिए आपके बुक में दिए हुए हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, 28 देखिए क्वेश्चन अपने अपने कवर कर लिए हैं। वीडियो को अभी तक भी देखिए आपने लाइक नहीं किया है, लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों और सहपाठियों के साथ शेयर भी कर दीजिए, ताकि वो भी इस बार b.ed 1st year में जो आपके अति लघु वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे वो उनके 110% आप आंसर बहुत ही अच्छे से लिख करके आ सके दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं 28वां कि छात्रों को गृह कार्य देने के दो लाभ यहाँ पर आपको बताने। तो सबसे पहला लाभ क्या है कि इससे छात्रों को किसी कार्य को संपन्न करने हेतु प्रेरित किया जा सकता है। यानी कि जब भी क्या होता है कोई स्टूडेंट को आप गृह कार्य या कंटिन्यूसली दे रहे हैं तो उसका ना एक टाइम टेबल बन जाता है कि उसे जो वो आपको स्टडी घर पे जाके करनी है और एक समय उसका पैटर्न हो जाता है कि उसमें जो उस पर्टिकुलर समय में वो अपनी स्टडी को कंप्लीट करेगा ताकि वो पढ़ाई के टच में रह सके, ठीक है। दूसरा होता है कि इससे छात्र स्वयं करके ज्ञान अर्जन करता है। छात्र क्या होता है, स्वयं से भी सीखता है। जब वो बच्चा पढ़ने लगा तो उसे रुचि आने लगती है। तो आपने उसे दी कि आप चार लाइन की कविता याद करके आइए, लेकिन उसकी रुचि उसमें ज़्यादा बढ़ गई, उसमें आठ लाइन की कविता याद कर ली, तो उसका ये भी देखिए दूसरा लाभ इसका होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं कि द्रुत पाठ हेतु किस प्रकार का वाचन आवश्यक है। द्रुत पाठ हेतु, तो द्रुत पाठ हेतु अगर मैं वाचन की बात करूं तो मौन वाचन इसके लिए आवश्यक होता है, यानी कि मन ही मन में पढ़ना क्या होता है, द्रुत पाठ का एक प्रमुख देखिए वाचन आपका होता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माध्यमिक स्तर पर व्याकरण शिक्षण की सर्वाधिक उपयुक्त विधि कौन सी है। देखिए माध्यमिक स्तर पर पूछा गया है, ये ध्यान देना पड़ेगा आपको कि माध्यमिक स्तर पर व्याकरण शिक्षण की सर्वोत्तम विधि जो है वो आपकी आगमन विधि कहलाती है दोस्तों। आगमन विधि और निगमन विधि, इन दोनों विधियों को बहुत ही अच्छे से आप पढ़ के जाइएगा, क्वेश्चन आपका जरूर पूछा जाएगा आगमन या फिर निगमन से। ज़्यादातर टाइम में देखिए आगमन निगमन इनमें से दोनों में से किसी एक विधि पे आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्पष्टीकरण विधि को स्पष्ट कीजिए। स्पष्टीकरण विधि को ही हमें देखिए स्पष्ट करना है, तो क्या है, तो किसी किसी गद्यांश के कठिन शब्दों का अर्थ विलोम, पर्याय, संधि, समास, प्रत्यय, उपसर्ग आदि दृष्टि से स्पष्ट करने की करना ही देखे स्पष्टीकरण कहलाता है। यानी किसी भी देखे आपके गद्य गद्यांश को अगर आप इन सभी के द्वारा जो अगर आप स्पष्ट करेंगे, उनका अर्थ निकालेंगे, भिन्न भिन्न अर्थ निकालेंगे, तो उसी को क्या कहा जाता है, स्पष्टीकरण कहा जाता है। देखिए इन सभी topic के ऊपर ना मैंने ऑलरेडी वीडियो यहाँ पर बनाई हुई है, ठीक है। hindi ग्रामर के नाम से एक प्लेलिस्ट मैंने आपकी बनाई हुई है, बहुत ही अच्छी प्लेलिस्ट है, काफ़ी स्टूडेंट को उस प्लेलिस्ट से देख के काफ़ी अच्छा लाभ हुआ है। उस भी प्लेलिस्ट को भी आप जरूर देख लीजिएगा। hindi के एक एक topic को मैंने बहुत ही अच्छे से अपने उस प्लेलिस्ट में कवर किया हुआ है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं, बत्तीसवां क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन है कि व्याकरण शिक्षण के दो प्रमुख उद्देश्य लिखे। तो सबसे पहला ये देखिए उद्देश्य है कि विद्यार्थियों में शुद्ध भाषा लिखने तथा बोलने की क्षमता को उत्पन्न करना, वो व्याकरण शिक्षण का मोस्ट इंपोर्टेंट उद्देश्य दोस्तों होता है। दूसरा उद्देश्य है कि वाक्य में विभिन्न शब्दों का स्थान, कार्य और पारस्परिक संबंध आदि का ज्ञान कराना। तो ये भी क्या होता है आपका व्याकरण शिक्षण का उद्देश्य होता है। हालांकि जब आप इसे बुक से तैयार करेंगे तो वहाँ पे कम से कम बारह से पंद्रह यहाँ पर देखिए मुख्य उद्देश्य यहाँ पर दिए हुए हैं, आप उसे तैयार कीजिएगा। दो से तीन उद्देश्य ही देखिए आपके पूछे जाते हैं, ठीक है, ज़्यादा नहीं पूछे जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्याकरण शिक्षण की मुख्य शिक्षण विधियाँ क्या है। देखिए व्याकरण शिक्षण की मुख्य शिक्षण विधि यहाँ पर पूछी गई है। देखिए आगमन पद्धति और निगमन पद्धति, मैंने आपको बताया था ना, इन दोनों को देखिए आप बहुत ही अच्छे से पढ़ के जरूर जाएगा, कोई ना कोई क्वेश्चन इनसे हर बार एग्जाम में पूछा जाता है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मूल्यांकन आगमन के प्रवर्तक कौन है? तो बी एस ब्लूम जो है वो मूल्यांकन आगमन के प्रवर्तक माने जाते हैं। कौन? B S Bloom. Next question है कि निदानात्मक परीक्षण से किसका मापन होता है? निदानात्मक परीक्षण, इसे ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि निदानात्मक परीक्षण से सुलेख एवं अभिव्यक्ति का मापन होता है फ्रेंड्स। ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि निदानात्मक परीक्षण से किसका बोध होता है, यानी किसका ज्ञान होता है। तो यहाँ पर देखिए इसका आंसर लिखा हुआ है कि निदानात्मक परीक्षण से हिंदी की अशुद्धियों का, भाषा की कठिनाई का तथा व्याकरण अशुद्धियों का देखिए बोध होता है, बोध यानी कि ज्ञान होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निदानात्मक परीक्षण किन छात्रों के लिए प्रयुक्त किया जाता है, ना किन किन छात्रों के ऊपर जो है उपयोग किया जाता है। तो निदानात्मक परीक्षण जो है ना, जो आपके कमजोर छात्र होते हैं लिखने पढ़ने में, उनके ऊपर ये जो है प्रयोग किया जाता है। इस विधि के द्वारा छात्रों को किन समस्याएं आ रही हैं पढ़ने लिखने में, उसके बारे में देखिए पता चला, पता किया जाता है, इसीलिए इसे निदानात्मक परीक्षण कहा जाता है। देखिए निदानात्मक परीक्षण किसे कहते हैं या फिर निदानात्मक परीक्षण किसे कहा जाता है? तो जिस परीक्षण के माध्यम से ज्ञात किया जाता है कि छात्र ने कहाँ तक शिक्षण उद्देश्य प्राप्त किया है और जो नहीं किए हैं उनके क्या कारण रही हैं और उन कारणों का ज्ञान करना निदानात्मक परीक्षण के अंतर्गत आता है। मैंने बताया था ना, यदि कोई छात्र लिखने पढ़ने में किसी कठिनाई का उसे सामना करना पड़ रहा है, उस कठिनाई को जानना ही निदानात्मक परीक्षण का प्रमुख उद्देश्य होता है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। तो यहाँ पर देखिए थर्टी नाइन क्वेश्चन इस वीडियो में मैंने आपके कवर कर लिए हैं। आप विश्वास कीजिए कि एक भी क्वेश्चन ना इस क्वेश्चन से बाहर आपका नहीं आने वाला है। मैंने आपको लॉन्ग क्वेश्चन का वीडियो भी ऑलरेडी अपलोड कर चुका है, मैं आपको शॉर्ट क्वेश्चन का वीडियो भी ऑलरेडी अपलोड अपलोड कर चुका हूँ और इसी वीडियो में वेरी शॉर्ट क्वेश्चन को भी मैं बहुत ही जल्दी देखिए अपलोड कर दूंगा। इन तीनों वीडियो को आप अच्छे से देख लीजिएगा, एक भी क्वेश्चन इन वीडियो से बाहर दोस्तों नहीं आने वाला है। वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए तथा इन तीनों ही वीडियो को अपने दोस्तों और सहपाठियों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि इस बार जो होने वाला एग्जाम है ना b.ed 1st year का pedagogy of hindi का, उसमें सभी स्टूडेंट मैक्सिमम नंबर से पास हो सकें दोस्तों। तो चलिए चलते हैं, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह के लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के साथ।